Hello everyone, welcome back to my channel Riddhi Official Zone. तो Environmental Education का बेसिकली आप लोगों के लॉन्ग क्वेश्चन किस तरीके से बनते हैं, शॉर्ट वेरी शॉर्ट, वो इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ। वीडियो को एंड तक देखना है, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करके जाइएगा। तो बीएड यहाँ पे आप Environmental Education यहाँ पे देख रहे हैं, इसके मैं लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को सारे इंपॉर्टेंट लिंक मिल जाएंगे। मैराथन क्लासेस मैंने अपलोड करी हुई थी, राइट। और 2017 से लेके 2020 तक के मैंने वेरी शॉर्ट के विद आंसर अपलोड किए हुए हैं। सारे इंपॉर्टेंट लिंक जैसे कि मैंने आपको बोला है सबके सब डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे। तो मेक श्योर डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक को चेकआउट कीजिएगा और टेलीग्राम को ज्वाइन करना मत भूलिएगा। तो पहला जिस तरीके से आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा है, ये लॉन्ग क्वेश्चन में इस तरीके से आता है, जिसमें आप लोगों को पता है कि तीन आप लोग के यहाँ पे प्रश्न दिए गए होते हैं, उसमें आपके वहाँ पे क्या होता है, आपका एक ऑप्शनल भी होता है, ठीक है। तो कोई भी दो प्रश्न करने होते हैं। तो ये तो आपका नेक्स्ट नॉर्मल था, बट बेसिकली कौन से क्वेश्चन पे है, बारह अंक का आपका क्वेश्चन पेपर आता है। तो यहाँ पे चलिए देख लेते हैं। बट अभी ऐसा कुछ नहीं है, पहले का क्वेश्चन पेपर का पैटर्न था, तो पैटर्न नहीं, हम लोग क्वेश्चन पे यहाँ पे फोकस करेंगे। लॉन्ग क्वेश्चन में पहला आएगा पर्यावरण से आप क्या समझते हैं, पर्यावरण के क्षेत्र का संक्षेप में वर्णन करना है, ठीक है। उसके चॉइस में आपका पारिस्थितिक तंत्र से आप क्या समझते हैं, पारिस्थितिक तंत्र के घटकों का विस्तृत वर्णन करना है, जिसे हम लोग इकोसिस्टम, ठीक है। तो इसीलिए याद रखना कि ये दोनों इंपॉर्टेंट है जो कि आपके लॉन्ग में आएगा। तो ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन के हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ, जो कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर का पैटर्न भी इसी तरीके से था। दूसरा आपका इस तरीके से आने वाला है कि पर्यावरण का अर्थ, उसकी परिभाषा को आपको बताना है। पर्यावरण के जितने अलग अलग यहाँ पे प्रकार होते हैं उसको आपको डिटेल में यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। इंग्लिश मीडियम वालों को हो सके इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा इंग्लिश भी बोल रही हूँ, हिंदी में तो आपके स्क्रीन पे है ही। उसके बाद यहाँ पे पारिस्थितिक तंत्र यानी कि इकोसिस्टम की बात आती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तो ये मैंने मैराथन की क्लासेस यहाँ पे निकाली थी, आपने नहीं देखा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उसे कर लीजिए। या तो आप चाहते हैं कि आप यूनिट वाइज इंपॉर्टेंट चाहते हैं कि निकले यूनिट वन टू फाइव का सिंगल सिंगल मैं आपका निकाल दूँ वीडियो, तो भी आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आप लोगों के लिए पूरी कोशिश करूँगी। तो पारिस्थितिक तंत्र से आप क्या समझते हैं, मरुस्थल और जलीय पारिस्थितिक तंत्र की विशेषता का वर्णन करना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे वन संसाधन बहुत ज़्यादा ऐसे कह सकते हैं कि इंपॉर्टेंट है कि आपके यहाँ पे फॉरेस्ट रिसोर्सेज के ऊपर क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन में ही ज़्यादातर आपके इसी तरीके से क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं कि फॉरेस्ट रिसोर्सेज हो गए, ठीक है। तो इस तरीके से आएगा कि एक आपका प्रीवियस ईयर के पेपर देखे होंगे तो यही क्वेश्चन है कि वन संरक्षण की आवश्यकता यानी कि नीड बतानी है और उसके आपको यहाँ पे रेमेडीज़ के बारे में बताना है कि किस तरीके से आपके वन के संरक्षण के यानी कि रिसोर्सेज जो होते हैं उसका किस तरीके से उपाय किया जा सकता है। नेक्स्ट आता है आपके ऊर्जा यानी कि एनर्जी के ऊपर क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन में कि ऊर्जा से आप क्या समझते हैं, ऊर्जा के विभिन्न स्रोतों यानी कि सोर्सेज आप लोगों को उसका वर्णन करना है। तो ये सारे आपको मैराथन में मिल जाएगा, उससे ज़्यादा बाहर करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे देख लेते हैं जो कि आपके यहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चन आते हैं जो कि सेक्शन बी का पार्ट होता है। तो इसमें आप लोगों का देखिए इस तरीके का है, आप इसको एग्जाम से पहले आप लोग एक ये बोल सकते हो कि प्री एग्जाम का आप लोग पेपर समझ सकते हैं और इसको सॉल्व करके देखो कितना आप लोगों को आता है। तो इसमें आपका जो मैक्सिमम शॉर्ट क्वेश्चन में आते हैं कि पर्यावरण शिक्षा से आप क्या समझते हैं उसको आपको बताना है, पर्यावरण में जैविक घटकों को बताना है, खाद्य श्रृंखला बतानी है, फूड चेन फूड वेब आप लोगों के आते हैं, और पारिस्थितिक पिरामिड के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग इसे स्किप मत कीजिएगा, यानी कि आपका यहाँ पे पिरामिड के ऊपर क्वेश्चन आएगा। वन उन्मूलन अथवा वन विनाश के कारण डिफॉरेस्टेशन के ऊपर भी क्वेश्चन आता है, तो मेक श्योर कि आप लोग ये सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट करिएगा, स्किप मत करना। जल स्रोतों के आपको बताने के वर्णन करना, जल की उपयोगिता बतानी है, क्या क्या वाटर के यहाँ पे यूजेस होते हैं, ठीक है, जैविक विविधता बताने हैं, उसके बाद वायु प्रदूषण के कारण बताने हैं। तो आप लोगों के यहाँ पे पॉल्यूशन का भी बहुत अच्छा एक क्वेश्चन है जो कि आप इसको बिल्कुल मत स्किप कीजिए। पॉल्यूशन के क्वेश्चन आपके लॉन्ग शॉर्ट वेरी शॉर्ट तीनों क्रैक कराएगा बहुत ईजी तरीके से। तो पॉल्यूशन का एक सिंगल टॉपिक जिसमें हमें पता है कि उसमें पांच टाइप सबसे ज़्यादा आती हैं, तो उसमें जितने भी टाइप्स हैं एयर वाटर, ठीक है, वायु हो गया, जल प्रदूषण हो गया आप लोगों का, तो इस सारे प्रदूषण को करके जाना है। और बेसिकली आपके थर्मल पॉल्यूशन ज़्यादा आता है और उसके बाद नॉइज़ पॉल्यूशन के ऊपर ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अदरवाइज एयर और वाटर सबके सब इंपॉर्टेंट है। वाटर पॉल्यूशन का क्वेश्चन करेंगे तो ज़्यादातर मार्क्स आपके इसमें कवर हो जाएंगे। उसके बाद आपका अम्लीय वर्षा के कारण और उसके प्रभाव बताने, ठीक है, एसिड रेन कहते हैं हम इसे इंग्लिश में, तो एसिड रेन के ऊपर ये क्वेश्चन है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण और उसके प्रभाव बताने हैं, तो लॉन्ग क्वेश्चन में भी आप लोग के इसके प्रश्न आ जाते हैं। दो सेकंड आप लोग वेरी शॉर्ट का देखेंगे तो उसमें आएगा कि खाद्य श्रृंखला किसे कहते हैं, फूड चेन के सिंपल डेफिनेशन लिखनी है, ज़्यादा आप लोगों को नहीं बताना। फूड चेन के बारे में आपको यहाँ पे पूछा है, फूड वेब आएगा तो दोनों की डेफिनेशन आप इसे कर सकते हैं, तो उसका दोनों ही आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे तो आपको फिलहाल के लिए यहाँ पे चेन पूछा गया है, तो फूड चेन फूड वेब करिए, इसका डिफ्रेंशिएट आपको पता होना चाहिए। पारितंत्र के कितने घटक होते हैं वो आपको एक्सप्लेन करना है। एफ आर आई का पूरा नाम बताना है, यानी कि फुल फॉर्म आप लोगों को बोली गई है, ठीक। वनों के दो लाभ बताने, फॉरेस्ट के क्या क्या दो बेनिफिट होते हैं, बी ओ डी का पूर्ण रूप क्या है उसकी भी डेफिनेशन बतानी है, इसको क्या इसका पूरा रूप क्या होता है। ताजमहल की मुख्यतः किस गैस से खतरा है, ये तो इंपॉर्टेंट है, रिपीटेड भी होता है, तो उसको तो बिल्कुल स्किप मत करना, ये भी आप लोग करके जाना। और ऊर्जा के दो गैर पारंपरिक स्रोत लिखने हैं, यानी कि सोर्सेज बताने हैं आपको एनर्जी के। तो इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। बाकी की मैराथन में बताई तो मैंने आपको हिंट दी है कि किस तरीके से एग्जाम में आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आई होप आप ये वीडियो काफ़ी हद तक बेनिफिट होगी। लाइक शेयर करके जाइएगा, कमेंट करके बताइए नेक्स्ट वीडियो कौन सी चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि यूनिट वन टू फाइव में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन विद हिंदी में आपको एक्सप्लेन करूँ तो कमेंट करके बता के जाइएगा। Thank you for watching.